सीरीज जीतने के बाद अपनी नई टीम के साथ आ चुकी है टी ट्वेंटी खेलने। इस टीम में भी दोस्तों काफ़ी सारे चेंजेस हैं और काफ़ी सारे प्लेयरों का डेब्यू भी देखने को आपको मिलेगा। दो डेब्यू तो दोस्तों डेफिनेटली दिख रहे हैं, एक तो मुकेश कुमार का और एक है यशस्वी जायसवाल का। दोनों ही शानदार प्लेयर है और मुकेश कुमार ने स्पेशली काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस किया है रिसेंटली ओडीआई मैचेस में दोस्तों। इसके अलावा अपन बात करें वेस्ट इंडीज़, वेस्ट इंडीज़ की तरफ से भी कुछ एक चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। इनके जो नए प्लेयर्स, जो पुराने प्लेयर्स पहले अवेलेबल नहीं थे अब वो आ चुके हैं, जैसे कि निकोलस पूरन की वापसी हुई है, अकील हुसैन वापसी करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों रोवमैन पॉवेल को कैप्टनसी के लिए सौंपा गया है। जेसन होल्डर भी इस सीरीज में आपको वापस से खेलते हुए दिखेंगे। यानी कि दोस्तों ये सीरीज बहुत ही ज़्यादा शानदार होने वाली है और इस सीरीज में भी दोस्तों इंडिया अपने नए नए प्लेयरों के साथ एक्सपेरिमेंट करेगी, कुछ नए प्लेयरों को चांस देगी और कुछ बैटिंग ऑर्डर में भी हेरफेर करके नए नए प्लेयरों को मौका देने के लिए और प्लेयर्सों को ट्राई करने के लिए ये सीरीज खेली जा रही है दोस्तों। तो यहाँ पर सबसे पहले अपन बात करें दोनों टीमों की परफॉर्मेंस की, तो डेफिनेटली दोस्तों इंडिया की टीम के विनिंग चांसेस काफ़ी ज़्यादा हाई रहने वाले हैं comparison to West Indies series दोस्तों। मैच जो खेला जाएगा ब्रेन लारा स्टेडियम टोरोबो ट्रिनिडेड में खेला जाने वाला है। यहाँ पर ऑलरेडी एक ओडीआई मैच खेला गया था जो कि थर्ड ओडीआई मैच रहा था दोस्तों, जिसमें इंडिया ने 300 प्लस स्कोर बनाया था और वेस्ट इंडीज़ को 200 के मार्जिन से हराया था। एक और चीज़ 200 से याद आया दोस्तों, ये जो रहेगा 200 मैच रहने वाला है इंडिया टीम के लिए, तो ये चीज़ ध्यान रखना। इंडिया पूरी टीम के लिए स्पेशल डे रहने वाला है और इस मैच में विनिंग चांसेस भी इंडिया के काफ़ी ज़्यादा हाई लग रहे हैं। बाकी दोस्तों पिच के बारे में बात करें तो 2022 में एकमात्र टी ट्वेंटी मैचेस वेन्यू पे खेला गया था, जिसमें इंडिया ने 190 बनाए थे और 6 विकेट इनके गिरे थे और ईजिली दोस्तों वेस्ट इंडीज़ टीम को यहाँ पर इन्होंने हरा दिया था। जनरली दोस्तों ये जो पिच है वो बैटिंग फ्रेंडली बनाई गई है और बैट्समैनों को थोड़ा सा एडवांटेज ज़्यादा मिलेगा, बट एक चीज़ ध्यान रखना, बॉलर्स को भी काफ़ी मदद मिलती है और स्पेशली दोस्तों स्पिन बॉलरों को यहाँ पर। अभी रिसेंटली दोस्तों ओडीआई मैच, ओडीडी मैचेस खेले गए थे जो कि डोमेस्टिक मैचेस होते हैं वेस्ट इंडीज़ की टीमों के, उनमें दोस्तों जनरली बहुत ज़्यादा हेल्प मिली थी स्पिनरों को। तो क्या मदद मिली थी, क्या कौन कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेंगे इस वीडियो में आपको बताऊंगा। साथ ही साथ ग्रैंड लीग के हिसाब से भी कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स आपको बताने वाला हूँ। वीडियो को पूरा ज़रूर देखना है, इसके बिल्कुल मत करना। वेदर जो रहेगा रेनी वेदर रहने वाला है और 40% चांस है कि रेन हो सकती है दोस्तों, तो मैच में इंटरप्शन आ सकता है रेन के कारण, इस चीज़ के लिए भी तैयार रहिएगा। इसके अलावा यहाँ पर स्पिनरों को काफ़ी मदद मिलती है। पिछले दस मैचेस का मैंने रिकॉर्ड निकाला है, दस जो पिछले टी ट्वेंटी मैचेस खेले गए उसमें क्या हुआ दोस्तों, एक सौ इक्यावन फर्स्ट इनिंग का औसत स्कोर निकला है, टोटल 124 विकेट गिरे, पेसर्स को अट्ठावन विकेट मिले हैं और स्पिनरों का बोलबाला बहुत ज़्यादा रहा है। तो हो सकता है कि इंडिया की तरफ से आपको तीन स्पिनर खेलते हुए दिख सकते हैं और वेस्ट इंडीज़ की तरफ से भी दो से तीन प्लेयर स्पिन के रूप में आपको दिख सकते हैं। ठीक है, इसके अला-, इसके बारे में बाद में बात करेंगे प्लेइंग इलेवन के बारे में। सबसे पहले अपन वेन्यू पे स्टेट देख लेते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर चेजिंग करते हुए और पहले बैटिंग करते हुए दोनों कंडीशन में पाँच पाँच मैचेस विन करे गए हैं। वेस्ट इंडीज़ ने एकमात्र यहाँ पर टी ट्वेंटी मैच खेला है और इंडिया ने भी, जो कि दोनों के बीच में दो हज़ार बाईस में खेला गया था, जिसके बारे में अपन ने ऊपर ऑलरेडी डिस्कस करा दोस्तों।
इस मैच में इंडिया ने विन करा था काफ़ी अच्छे मार्जिन से। इसके अलावा सबसे रिसेंट टी ट्वेंटी की बात करूँ इस वेन्यू पे दोस्तों, तो वो खेली गई थी सेंट लूसिया किंग और ट्रिनबागो नाइट राइडर की। ये दोस्तों वेस्ट इंडीज़ प्रीमियर लीग जो चलती है उसकी टीमों ने, ठीक है। यहाँ पर पेसर्स ने सात विकेट, स्पिनरों को मिले थे पाँच wicket. Last second match Barbados Royal और गुआना अमेजन किंग के बीच में खेला गया था। इसमें स्पिनरों का बोलबाला रहा था, दस विकेट निकाले थे स्पिनर ने और पेसर को मात्र पाँच विकेट मिले थे। लास्ट थर्ड मैच भी थोड़ा सा लो स्कोरिंग मैच रहा था। इसमें भी आप देखोगे दोस्तों पेसर ने आठ विकेट, स्पिनरों को पाँच विकेट मिले थे। इसके पहले वाला मैच में पेसर्स ने काफ़ी ज़्यादा डोमिनेट करा था, पेसर ने चौदह विकेट निकाले थे। इसके पहले वाला मैच देखोगे तो यहाँ पर दोस्तों स्पिनरों को भी हेल्प मिली थी, पेसर को भी मदद मिली थी। इंडिया और वेस्ट इंडीज़ के बीच में ये एक इंटरनेशनल मैच खेला गया था, ठीक है, जो कि दो हज़ार बाईस में इसी वेन्यू पे खेला गया था। अब इस वेन्यू के प्लेयरों की परफॉर्मेंस की बात कर लेते हैं, मतलब इस वेन्यू पे कौन-कौन से प्लेयर ऐसे हैं जिनकी परफॉर्मेंस अच्छी रहती है। तो सबसे पहले दोस्तों चार्ल्स का उनतीस का औसत रहता है, सिमरन हेटमायर का इकतीस का औसत है इस वेन्यू पे। ब्रेंडन किंग फ्लॉप जाते हैं, कुछ खास कर नहीं पाते इस वेन्यू पे। जेसन होल्डर दस मैचों में छब्बीस का औसत प्लस सात विकेट, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट रहेंगे रोमेन रोस्टन चेस दोस्तों, स्पिन बॉलर है, पूरे ओवर अपने डालते हुए दिख सकते हैं और बैटिंग में भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। दस मैच खेले हैं, दो सौ सात रन बनाए, चौंतीस के औसत से, साथ ही साथ ग्यारह विकेट इन्होंने निकाले हैं। तो इंपॉर्टेंट स्टेट्स है और ये जीएल पॉइंट ऑफ व्यू से डिफरेंशियल भी रहेंगे क्योंकि इनका पर्सनल सिलेक्शन काफ़ी कम रहने वाला है। यहाँ पर देखोगे निकोलस पूरन बुरी तरीके से फ्लॉप जाते हैं, बारह मैचों में एक सौ इकहत्तर रन, पंद्रह का औसत है मात्र। रोवमैन पॉवेल कुछ खास कर नहीं पाते हैं यहाँ पर। काइल मेयर्स की परफॉर्मेंस भी डाउन रही है इस वेन्यू पे दोस्तों, और से होप भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहे हैं। इसके अलावा अकील हुसैन ने नौ मैचों में दस विकेट निकाले हैं, रोमारियो सीफर्ट के नौ मैच में सात विकेट हैं, अल्जारी जोसेफ ने सात मैच खेले इस वेन्यू पे जिसमें इनको छः विकेट मिले हैं। इंडिया की तरफ से दोस्तों एक एक मैच ही खेले हैं कुछ प्लेयरों ने, जिसमें अर्शदीप सिंह को दो विकेट मिले, रवि बिश्नोई को दो विकेट, हार्दिक पांड्या फ्लॉप गए इस वेन्यू पे और सूर्य कुमार यादव ने चौबीस रन बनाए थे। इसके अलावा हेड टू हेड देखोगे दोस्तों तो यहाँ पर आ, सात मैचेस वेस्ट इंडीज टीम ने विन करे हैं और सत्रह मैचेस विन करे हैं इंडिया टीम ने हेड टू हेड में, ठीक है। और हेड टू हेड में सबसे रिसेंट मैच जो रहा है वो दो हज़ार बाईस में खेला गया था अगस्त को। इसमें इंडिया ने एक सौ सत्तासी रन बनाए थे और वेस्ट इंडीज़ सौ रन पर ही ऑल आउट हो गई थी। इस मैच में सत्रह विकेट गिरे थे और यहाँ पर आप देखोगे रवि बिश्नोई को चार विकेट मिले थे, कुलदीप यादव को तीन, अक्षर पटेल को तीन विकेट मिले थे। ये सारे के सारे विकेट स्पिनरों को ही मिले हैं। इसके अलावा हार्दिक पांड्या का अट्ठाईस रन का योगदान था, हेटमायर चले थे, ओडिन स्मिथ चले थे और यहाँ से जेसन होल्डर चले थे। Last second head to head की बात करूँ तो यहाँ पर भी इंडिया ने काफ़ी अच्छे तरीके से विन करा था, मार्जिनली विन करा था इन्होंने अच्छे मार्जिन से, और वेस्ट इंडीज़ को इस मैच में भी इन्होंने ऑल आउट करा था। संजू सैमसन और सूर्य कुमार यादव की परफॉर्मेंस अच्छी रही थी। अक्षर पटेल बीस रन साथ ही साथ दो विकेट का योगदान दिया था। अर्शदीप सिंह को तीन विकेट मिले थे, आवेश खान को दो विकेट, रवि बिश्नोई को दो विकेट मिले थे। इसके अलावा यहाँ से ओवेड मैकॉय चले थे, अल्जारी जोसेफ और अकील हुसैन को विकेट मिले थे और ये तीन प्लेयर परफॉर्मर दिए थे बैटिंग से।
Last third head to head की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो काइल मेयर्स के तिहत्तर रन रहे थे, Pooran, Rovman Powell, Brandon King और सिमरन हेटमायर, ये चारों का थोड़ा थोड़ा सा योगदान रहा था। इसके अलावा बॉलिंग में दोस्तों अकील हुसैन, जेसन होल्डर का योगदान था और यहाँ से सूर्य कुमार यादव के छिहत्तर रन रहे थे। Last fourth head to head की बात करें, last fifth head to head की, तो इसमें दोस्तों वेस्ट इंडीज ने विन करा था और इंडिया टीम को इन्होंने ऑल आउट करा था। ब्रैंडन किंग चले थे, ओवेड मैकॉय के छः विकेट रहे थे इस मैच में, तो ध्यान रखना ओवेड मैकॉय बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देके गए थे। जेसन होल्डर को भी दो विकेट मिले थे और last sixth head to head की बात करें तो इंडिया ने अच्छे मार्जिन से विन करा था। रवि बिश्नोई चले थे, अर्शदीप सिंह चले थे, निकोलस पूरन चले थे, यहाँ पर सूर्य कुमार यादव और यहाँ पर ये चारों बॉलरों को विकेट मिले थे दोस्तों। अब यहाँ पर अपन देखने वाले हेड टू हेड में कौन कौन से प्लेयरों के शानदार रिकॉर्ड रहे हैं। तो सबसे पहले Nicholas Pooran head to head में ज़बरदस्त खेलते हैं, Shai Hope sorry Shimron Hetmyer flop जाते हैं, रोवमैन पॉवेल ठीक ठाक परफॉर्मेंस देते हैं, चार्ल्स के अच्छे रिकॉर्ड है, तीन मैच खेले मात्र एक सौ चौहत्तर रन बनाए इन्होंने हेड टू हेड में, तो ध्यान रखना क्रूशियल पिक रहेंगे, अट्ठावन का औसत रहता है इनका अगर ये खेलते हैं तो दोस्तों। इसके अलावा ओबेड मैकॉय की परफॉर्मेंस हेड टू हेड में काफ़ी ज़बरदस्त है, होल्डर इतना कुछ खास नहीं कर पाए, ओडिन स्मिथ के ठीक रिकॉर्ड है, रोस्टन चेस के ज़बरदस्त रिकॉर्ड है और अल्जारी जोसेफ के भी अच्छे रिकॉर्ड है। इंडिया की तरफ से सूर्य कुमार यादव के एक्सीलेंट रिकॉर्ड है, चालीस का औसत रहता है। कुलदीप यादव पाँच मैचों में ग्यारह विकेट एक्सीलेंट, यहाँ पर रवि बिश्नोई के भी एक्सीलेंट रिकॉर्ड है, अर्शदीप सिंह के शानदार रिकॉर्ड है, यूजी चहल के भी अच्छे रिकॉर्ड है और अक्षर पटेल के भी एक्सीलेंट रिकॉर्ड है। तो यहाँ पर स्पिनर उन काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल करते हैं स्पिन के अगेंस्ट वेस्ट इंडीज़ की टीम, तो ये चीज़ ध्यान रखना है। Spinner will be the key for this match क्योंकि इस वेन्यू पे भी मदद मिलेगी और वेस्ट इंडीज़ स्ट्रगल भी करती है स्पिन के अगेंस्ट। playing 11 की बात करें, ब्रैंडन किंग के साथ ओपन करेंगे, काइल मेयर्स, शाई होप आएंगे वन डाउन। हो सकता है कि जॉनसन चार्ल्स को भी टीम मौका दे सकती है शाई होप की जगह पे, क्योंकि जनरली दोस्तों शाई होप टी ट्वेंटी के बल्लेबाज नहीं माने जाते हैं, ये ओडीआई में अच्छा मैचेस खेलते हैं। सो ये टी ट्वेंटी फॉर्मेट है और इसमें हो सकता है चार्ल्स को प्रमोट किया जा सकता है, ठीक है। और सिमरन हेटमायर आएंगे, उसके अलावा निकोलस पूरन है, रोवमैन पॉवेल टीम के कैप्टन है इस सीरीज में, रोस्टन चेस खेलते हुए दिखेंगे, जेसन होल्डर है, ओडिन स्मिथ या फिर रोमारियो सीफर्ड में से कोई एक प्लेयर खेलता हुआ दिखेगा। हाई चांसेस है कि रोमारियो सीफर्ड खेलते हुए दिखें। अकील हुसैन आएंगे स्पिन के रूप में और अल्जारी जोसेफ आपको खेलते हुए दिखेंगे दोस्तों। तो ओवरऑल देखोगे इनके पास दो स्पिन बॉलर देखने को मिलेंगे, एक तो रोस्टन चेस हुए और एक अकील हुसैन हुए। और पेसर के रूप में दोस्तों ये तीन बॉलर रखेंगे, जिसमें ओपन में मोस्ट ओनली जेसन होल्डर के साथ में अल्जारी जोसेफ बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। जनरली क्या होता है, स्पिन फ्रेंडली विकेट रहती है ना, तो ये लोग क्या करते हैं दोस्तों, अकील हुसैन से भी इनिशियल में ओवर करवा लेते हैं। तो ध्यान रखना अकील हुसैन से भी इनिशियल में कुछ ओवर करवाया जा सकता है, ठीक है, बट चांसेस थोड़े से कम रहेंगे। और यहाँ पर काइल मेयर्स भी दोस्तों ओपन में बॉलिंग कर जाते हैं, एक या दो ओवर डाल जाते हैं, ठीक है। तो हो सकता है कि जेसन होल्डर के साथ में आपको काइल मेयर भी ओपन में बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं।
यहाँ पर अपन स्क्वाड डिटेल की बात करें, ब्रैंडन किंग का रिसेंट फॉर्म देखोगे तो ओडीआई में फ्लॉप गए थे, कुछ खास कर नहीं पाए थे, बट ये टी ट्वेंटी में अच्छा करते हैं और ये दो मैच अच्छे खेले हैं उन्होंने पिछले दस मैचों में। टी ट्वेंटी में इनका औसत देखोगे तो पच्चीस का औसत रहता है। काइल मेयर्स काफ़ी अच्छे प्लेयर है और बैटिंग बॉलिंग दोनों का बैकअप देते हैं, स्पेशली टी ट्वेंटी में ज़्यादा अच्छा खेलते हैं और ख़तरनाक बल्लेबाज है। टिक गए तो बहुत तेज़ी से रन बनाते हैं दोस्तों ये, और इफोर्टलेसली सिक्सेस मारते हैं। आपने ओडीआई में देखा ही होगा, सेकंड ओडीआई में जब ये फॉर्म में दिख रहे थे तो किस तरीके से सिक्सेस इन्होंने मारे थे। साहिब की बात करूँ तो दोस्तों इस तरीके से इनका फॉर्म चल रहा है। टी ट्वेंटी के इतने अच्छे बल्लेबाज नहीं है, थोड़ा सा स्लो खेलते हैं, सो चार्ल्स को खिलाया जा सकता है इनकी जगह पे। हेटमायर की बात करूँ, काफ़ी अच्छे प्लेयर है, लेकिन फॉर्म अच्छा नहीं चल रहा है, जैसे कि अपन ने फर्स्ट ओडीआई में भी डिस्कस करा था कि काफ़ी लंबे टाइम बाद वापसी कर रहे हैं, सो देखना होगा किस तरीके से परफॉर्मेंस देते हैं। तो अभी तक तो फ्लॉप गए हैं और रिस्की पिक रहने वाले हैं। ग्रैंड लीग में ही ट्राई करना, स्मॉल लीग में रिस्की है। निकोलस पूरन रिसेंट फॉर्म काफ़ी तगड़ा चल रहा है। अभी रिसेंटली दोस्तों फाइनल मैच खेल के आ रहे थे कनाडा प्रीमियर लीग का, सॉरी जो अभी लीग चल रही थी रिसेंटली, उसमें दोस्तों बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस देखी और फाइनल में मेरी टीम को मैच विनिंग पारी दे के आए थे ये, और टी ट्वेंटी के बेहतरीन बल्लेबाज हैं। रोवमैन पॉवेल का फॉर्म अच्छा नहीं चल रहा है, बट ये प्लेयर क्वालिटी वाला है। टीम के कैप्टनसी है, बैटिंग ऑर्डर नीचे है, रिस्की है। ग्रैंड लीग में कुछ टीमों में ट्राई कर सकते हैं, स्मॉल लीग में लेने का ज़्यादा सेंस नहीं बनता है। रोमारियो सीफर्ड की बात करूँ तो बॉलिंग में अभी इनकी परफॉर्मेंस काफ़ी तगड़ी रही है, पाँच विकेट निकाले इन्होंने इंडिया के अगेंस्ट रिसेंटली तीन ओडीआई मैचेस में। सो अच्छे पिक है, बिल्कुल ले सकते हो, और ये प्लेयर फर्स्ट इनिंग में ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे दोस्तों। जेसन होल्डर की बात करूँ तो काफ़ी अच्छे प्लेयर है और डेथ बॉलिंग का इनके पास एक एडवांटेज रहता है, साथ ही साथ बैटिंग में भी अच्छा कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो ये एक स्मॉल लीग वाले प्लेयर है, सेफ कैटेगरी में ही आते हैं। ऑडियंस में तो अगर मौका मिलता है तो ट्राई कर सकते हो। ये भी दोस्तों काफ़ी लंबे टाइम बाद खेल रहे हैं, सो थोड़े से रिस्की पिक रहेंगे, तो स्मॉल लीग के कंपैरिजन में ग्रैंड लीग में लेना ज़्यादा सही रहेगा इनको। अकील हुसैन इस वेन्यू के अकॉर्डिंगली काफ़ी अच्छे पिक रहेंगे और अच्छे फॉर्म में भी हैं, तो इनको ज़रूर ट्राई कर लेना। और स्पेशली ग्रैंड लीग अगर खेल रहे हो तो एक आध टीम में कैप्टन भी बना सकते हैं अपन इनको। Alzarri Joseph wicket taker bowler है, फर्स्ट इनिंग में बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं और विकेट मैक्सिमम टाइम लेके ही जाते हैं दोस्तों, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट और सेफ पिक रहते हैं। जॉनसन चार्ल्स अगर मौका मिलता है ज़रूर ट्राई कर लेना, इनके हेड टू हेड में एक्सीलेंट रिकॉर्ड है दोस्तों, तो ग्रैंड लीग में ये कैप्टन के लिए भी अच्छे उम्मीदवार रहने वाले हैं। रोस्टन चेस इस वेन्यू पर कमाल कर सकते हैं, सेकंड इनिंग में ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे तो ज़रूर ट्राई कर लेना। अगर सेकंड इनिंग में बॉलिंग करते हैं तो विकेट भी अच्छे खासे इनको मिल सकते हैं और ये ग्रैंड लीग में अच्छे कैप्टन ऑप्शन की चॉइस में भी रहेंगे दोस्तों। बाकी ये दो प्लेयरों के खेलने की पॉसिबिलिटी काफ़ी कम है। यहाँ पर अपन इंडिया की लाइनअप की बात कर लेते हैं। शुभमन गिल ओपन करेंगे यशस्वी जायसवाल के साथ, Ishan Kishan mostly one down आएंगे, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि यशस्वी जायसवाल के साथ ईशान किशन ओपन करने आ जाए और शुभमन गिल को वन डाउन भेजा जा सकता है, बट हाई चांस रहेंगे कि ये आपको वन डाउन बैटिंग करते दिखे। तिलक वर्मा का इस मैच में डेब्यू हो सकता है और संजू सैमसन को भी इस मैच में खिलाया जा सकता है। इन दो में से एक प्लेयर कोई खेलता हुआ मोस्टली दिखेगा, ज़्यादा चांसेस मुझे लग रहे हैं कि दोस्तों तिलक वर्मा का डेब्यू करा देगी टीम इंडिया।
हार्दिक पांड्या है, सूर्य कुमार यादव है, अक्षर पटेल है, कुलदीप यादव है और यूजी चहल। इन तीन स्पिनरों को मैंने प्लेइंग इलेवन में मेंशन करा है क्योंकि वेन्यू के अकॉर्डिंगली मेरे हिसाब से ये तीन प्लेयर आपको खेलते हुए दिखने चाहिए। बट अगर नहीं ऐसा होता है तो दोस्तों मुकेश कुमार तो खेलेंगे, इनके साथ में फिर उमरान मलिक या फिर आवेश खान एक प्लेयर कोई खेलता हुआ दिखेगा आपको, ठीक है। अर्शदीप सिंह और आवेश खान और मुकेश कुमार में से कोई दो प्लेयर खेलते हुए दिख जाएंगे आपको। यहाँ पर ओपन की बॉलिंग की बात करें तो अर्शदीप सिंह ओपन में बॉलिंग करते हैं। अब यहाँ पर आवेश खान खेले या फिर मुकेश कुमार खेले, जो भी खेलेगा इनके साथ आपको ओपन में बॉलिंग करते हुए दिख सकता है। या फिर दोस्तों हार्दिक पांड्या जो कि इनिशियल में बॉलिंग कर रहे हैं तो अर्शदीप के साथ आपको हार्दिक पांड्या भी, भी बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं, ठीक है। तो ये टीम कॉम्बिनेशन थोड़ा सा ठीक लग रहा है, मतलब लाइनअप सही दिख रहा है। बाकी अपन स्क्वाड डिटेल की बात करें तो शुभमन गिल अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं और आईपीएल में टी ट्वेंटी मैचेस खेल लेते हैं और अब ये इंटरनेशनल फिर से मैचेस खेल रहे हैं टी ट्वेंटी के, सो बेहतरीन परफॉर्मेंस दे सकते हैं। ग्रैंड लीग स्मॉल लीग में अच्छे कैप्टन ऑप्शन है। यशस्वी जायसवाल का डेब्यू रहेगा, डेब्यू वाले प्लेयर बहुत मैक्सिमम टाइम अच्छा परफॉर्मेंस देके जाते हैं, तो ग्रैंड लीग में इनको ज़रूर कैप्टन के रूप में ट्राई कर लेना। ईशान किशन की बात करूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक है और फॉर्म भी तगड़ा चल रहा है। वन डाउन पे बैटिंग करें या ओपन में बैटिंग करें इंपॉर्टेंट रहेंगे और टॉप ऑर्डर इंडिया का इस मैच में इंपॉर्टेंट रहने वाला है। सूर्य कुमार यादव का बैटिंग पोजीशन थोड़ा सा डाउटफुल मुझे लग रहा है कि टू डाउन में आएंगे, थ्री डाउन आएंगे या फिर फोर डाउन होंगे, सो थोड़े से रिस्की हो सकते हैं इस मैच में दोस्तों। ग्रैंड लीग में आप ज़रूर ट्राई करना, स्मॉल लीग में थोड़े से रिस्की लग रहे हैं क्योंकि बैटिंग ऑर्डर इनका कन्फर्म अभी नहीं है इस कारण से। हार्दिक पांड्या की बात करूँ तो हार्दिक पांड्या सेफ प्लेयर हैं, बॉलिंग बैटिंग दोनों का बैकअप देते हैं, बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे रहेगा बट आने के चांसेस हाई रहेंगी बैटिंग। संजू सैमसंग दोस्तों और लास्ट जो ओडीआई था उसमें उन्होंने बताया कि कितने कैपेबल है ये और अच्छा खासा खेल रहे थे, ठीक है, और इम्पॉर्टेंट रहेंगे। अगर ये खेलते हैं तो इनको बिल्कुल ट्राई कर सकते हो अगर टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हैं तो। अक्षर पटेल इस वेन्यू पे और हेड टू हेड में काफ़ी तगड़े रिकॉर्ड रखते हैं और स्पेशली इस वेन्यू पे इनको मदद मिलेगी तो ये इंपॉर्टेंट रहेंगे। जीएल में अच्छे कैप ऑप्शन भी रहने वाले हैं। कुलदीप यादव भी मस्ट पिक रहेंगे अगर खेलेंगे तो। और यहाँ पर अर्शदीप सिंह हुए, ये भी काफ़ी टाइम बाद खेलते हुए दिखेंगे आपको और फर्स्ट इनिंग में ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, तो इनको भी ज़रूर ट्राई कर सकते हैं अपनी टीमों में। आवेश खान अगर खेलते हैं तो ट्राई कर लेना ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग में थोड़े से रिस्की रहेंगे दोस्तों। यूजी चहल पिछले दो मैचों में विकेट नहीं मिला लेकिन इसके पहले काफ़ी तगड़े फॉर्म में है, चार चार विकेट दो बार ऑलरेडी निकाल के आ रहे हैं और ग्रैंड लीग में अच्छे कैप्टन ऑप्शन रहेंगे, स्मॉल लीग टीम में आप बिल्कुल लेके चल सकते हो। बिश्नोई के खेलने के चांसेस कम है, मुकेश कुमार ज़रूर ट्राई कर सकते हैं अपन, लेकिन दोस्तों लास्ट टेस्ट में अच्छी परफॉर्मेंस दी थी और इस मैच में भी अच्छी परफॉर्मेंस रही थी। फर्स्ट इनिंग में ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे कंपैरिजन टू सेकंड इनिंग और ये शानदार गेंदबाजी और उभर के आ रहे हैं दोस्तों। वही उमरान मलिक की बात करूँ तो इनकी परफॉर्मेंस देखो किस तरीके से रही है, पिछले छः मैचों में एक भी विकेट नहीं मिला है, थोड़े से रिस्की रहेंगे और खेलने की पॉसिबिलिटी कम है। तिलक वर्मा अगर खेलते हैं तो इनका डेब्यू मैच रहेगा, ज़रूर ट्राई कर लेना, डेब्यू वाला प्लेयर इंपॉर्टेंट रहता है, ग्रैंड लीग में इनको आप कैप्टन भी बना सकते हो।
स्मॉल लीग में कैप्टन की बात करें तो हार्दिक पांड्या अच्छी चॉइस रही यहाँ पर यशस्वी जायसवाल, शुभमन गिल और ईशान किशन। ईशान किशन अगर ओपन करेंगे तो अच्छे कैप्टन ऑप्शन रहेंगे, स्मॉल लीग में भी आप ट्राई कर सकते हो। अदरवाइज दोस्तों जायसवाल और शुभमन गिल थोड़े से बेटर ऑप्शन रहने वाले हैं। यहाँ पर दोस्तों सामने वाली टीम के में भी कुछ अच्छे अच्छे प्लेयर हैं जिनको कैप्टन बना सकते हो, जैसे कि निकोलस पूरन हुए, जैसन होल्डर हुए, और सामने वाली टीम थोड़ी सी वीक है, इस कारण से मैंने इंडिया की तरफ से ही स्मॉल लीग में कैप्टन के लिए रिकमेंडेशन दिया है। अब अपन बात कर लेते हैं कुछ डिफरेंशियल प्लेयरों को लेके जिनको आप अपनी टीमों में ट्राई कर सकते हो, ग्रैंड लीग की टीमों में स्पेशली। दोस्तों ये 10 ऐसे प्लेयर निकले हैं जिनका पर्सनल सिलेक्शन बहुत कम है, यानी कि 10% 20% इतने के करीब है और उससे भी कम कम भी है, काफ़ी सारे प्लेयरों का सिलेक्शन है, लेकिन ये प्लेयर खेलने वाले हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट ग्रैंड लीग के लिए पिक रहने वाले हैं। सबसे पहले अपन बात करें संजू सैमसन की, तो दोस्तों अगर टॉप ऑर्डर कोलैप्स होगा, इनकी बैटिंग आएगी तो अच्छा कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। साई होप को लोगों ने इग्नोर कर रहे हैं, 20% के करीब लोगों ने ले रखा है इनको केवल, लेकिन दोस्तों कंसिस्टेंट है, भले ही टी ट्वेंटी में थोड़ा सा स्लो खेलते हैं बट ये टिक के खेलने वाले प्लेयर है और 50 इजीली लगा सकते हैं दोस्तों। ये ब्रैंडन किंग बहुत कम सिलेक्शन है इनका भी, लेकिन अच्छी पिक है, बिल्कुल ट्राई कर सकते हो। तिलक वर्मा डेब्यू वाले प्लेयर रहेंगे, 7-10% के भी नीचे सिलेक्शन है, जरूर ट्राई कर लेना ग्रैंड लीग में। जॉनसन चार्ल्स दोस्तों 3 मैच खेले हैं और करीब करीब 150 प्लस स्कोर कर चुके हैं इंडिया के अगेंस्ट, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत कम लोगों ने ले रखा है इनको, तो grand league point of view से काफ़ी क्रूशियल ये पिक रहने वाले हैं। रोस्टन चेस इस वेन्यू पे ज़बरदस्त रिकॉर्ड रखते हैं और स्पिनरों को मदद मिलेगी, तो ये बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दे सकते हैं। प्लस वेस्ट इंडीज़ में खेल रहे हैं तो यहाँ पर इनके बैटिंग मिलने के भी चांसेस हाई रहेंगे। अक्षर पटेल अच्छे रिकॉर्ड रखते हैं, ज़बरदस्त रिकॉर्ड रखते हैं, आ, शायद 2 मैचों में 5 विकेट है इनके नाम पे हेड टू हेड में, और स्पिनर है, काफ़ी ज़्यादा मदद मिल सकती है इनको, बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाले हैं जिनको ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर सकते हो। सिलेक्शन ऑफ परसेंट बहुत कम है, ये सभी प्लेयर जो मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पर स्क्रीन पर 10 प्लेयर, दसों के दसों प्लेयरों का बहुत कम लोगों ने सिलेक्ट किया हुआ है। यूजी चहल बहुत कम सिलेक्शन है, इंपॉर्टेंट रहेंगे, विकेट टेकर और अच्छे रिकॉर्ड रखते हैं वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट। मुकेश कुमार का भी सिलेक्शन ऑफ परसेंट काफ़ी कम है, इंपॉर्टेंट रहेंगे, फॉर्म ज़बरदस्त चल रहा है इस कारण से। अकील हुसैन को भी बहुत कम लोगों ने लिया है, इन प्लेयर को भी आप जीएल में ट्राई कर सकते हो, ये भी दोस्तों काफ़ी शानदार विकेट टेकर बॉलर है। तो यहाँ पर अपन ने देखिए दसों प्लेयरों के बारे में और इन प्लेयरों को ग्रैंड लीग में ज़रूर रोटेट करिएगा, इन प्लेयरों को ज़रूर ट्राई करिएगा। मैं भी अपनी जीएल टीमों में इन प्लेयरों को ट्राई करने वाला हूँ दोस्तों। अब अपना स्मॉल लीग की टीम देख लेते हैं कि क्या क्रिएट कर सकते हैं। निकोलस पूरन, ईशान किशन दोनों इंपॉर्टेंट रहेंगे, दोनों के साथ जाएंगे। शुभमन गिल यहाँ पर सूर्य कुमार यादव को भी लेके चलना पड़ेगा और यशस्वी जायसवाल को लिया है। अब यहाँ पर एक चीज़ कर सकते हो, सूर्य कुमार यादव की बैटिंग पोजीशन नीचे है तो यहाँ पर आप डेब्यू वाले प्लेयर तिलक वर्मा को प्रीफर कर सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन में आए, हार्दिक पांड्या को रख रहा हूँ यहाँ पर दोस्तों, काइल मेयर्स को रख रहा हूँ मैं अपनी टीम में, या फिर थोड़ा सा कुछ अलग करना चाहो रोस्टन चेस को ट्राई कर सकते हो, या फिर जेसन होल्डर को ले सकते हो सेफ जाने के लिए दोस्तों, ठीक है। बट मैं यहाँ पर रोस्टन चेस को प्रीफर कर रहा हूँ दोस्तों। यहाँ पर अपन कुलदीप यादव मस्टेव रहेंगे, यूजी चहल अगर खेलेंगे या फिर अर्शदीप सिंह खेलेंगे तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। और यहाँ से अगर अपन आए तो एक काम करते हैं, यहाँ पर तिलक वर्मा की जगह पे दोस्तों आ, किसी दूसरे प्लेयर को ट्राई कर रहा हूँ मैं। यहाँ पर जॉनसन चार्ल्स को ले रहा हूँ, अगर खेलते शाई होप खेलेंगे या तो जॉनसन चार्ल्स खेलेंगे, अगर शाई होप खेलेंगे तो चार्ल्स नहीं खेलेंगे, और तो फिर अपन इनकी जगह पे दोस्तों यहाँ पर ब्रैंडन किंग को प्रीफर कर सकते हैं। फिलहाल ब्रैंडन किंग को ही लेके चलते हैं। बॉलिंग सेक्शन में आते हैं तो बॉलिंग सेक्शन में आप देखोगे इंडिया की तरफ से और वेस्ट की तरफ से एक प्लेयर अपन ले सकते हैं, अपने पास चॉइसेस अवेलेबल है। तो यहाँ पर अलजारी जोसेफ रहने वाले हैं नो डाउट, और यहाँ पर यूजी चहल अगर खेलेंगे तो अपनी टीम में आ जाएंगे, अगर नहीं खेलेंगे तो यहाँ पर दोस्तों अपन अपनी टीम में से आ, एक्स्ट्रा बैट्समैन या फिर एक्स्ट्रा ऑलराउंडर को बढ़ा सकते हैं इंडिया की साइड से, ठीक है। तो टीम प्रीव्यू कुछ इस तरीके से बन रहा है। फाइनल टीम Telegram चैनल पे मिलेगी, Telegram पे नहीं जुड़े जुड़ जाना। तीन जीएल टीम आपको Telegram चैनल पे देने वाला हूँ इस मैच की, तो ज़रूर ज्वाइन कर लेना Telegram चैनल को। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को बिल्कुल लाइक करिएगा, बिना लाइक करिए मत जाइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करना है दोस्तों, ठीक है, ताकि इस तरीके की वीडियो अपलोड हो तो आपको तुरंत पता पड़ जाए, आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाया करे।